एक कप कच्चे चावल से बनाएँगे ऐसा नाश्ता जो स्वादिष्ट होने के साथ साथ नरम भी बहुत होता है, झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने एक कप चावल लिया था। रात भर इसके लिए इसको हमने सोख करके रख दिया था। तो चावल देखिए कितने अच्छे से फूल चुका है। अगर आपके पास समय न हो तो कम से कम डेढ़ से दो घंटे के लिए चावल को ज़रूर भिगा के रख दीजिएगा। अब इसका पानी निकाल देंगे एक मिक्सर जार में हम चावल को डाल देंगे। अब इसमें दो बड़े चम्मच हम दही ऐड करेंगे। दही आप खट्टी लीजिएगा जिससे नाश्ते का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अब आधा कप इसमें हम पानी ऐड कर देंगे और एक फाइन साइज़ का पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से फ्लोइंग वाला एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो इस तरह से ये पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसे एक मिक्सिंग बाउल में हम निकाल लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे हमने एक पैन रख दिया है। पैन गर्म हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। एक चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे और इसे चटकने देंगे। एक लाल मिर्च और दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे इसमें और इसको थोड़ा सा हम सॉफ्ट कर लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच हम राई ऐड करेंगे और राई को अच्छे से चटका लेंगे। तो देखिए राई अच्छे से चटक चुकी है। अब गैस पर से इसे उतार लेंगे और इसको हम चावल के पेस्ट में ऐड कर देंगे। तो देखिए हमने इसे चावल के पेस्ट में ऐड कर दिया है। अब इसमें दो चम्मच हम बारीक कटा हुआ पत्ती गोभी ऐड करेंगे, दो चम्मच कसा हुआ गाजर ऐड करेंगे, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे और बाकी कोई भी मसाला हम इसे में इस्तेमाल नहीं करेंगे। बिना मसाले का ही नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनेगा और सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब गैस पे एक पैन रख दिए हैं गर्म होने के लिए। पैन गर्म हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा हम ऑयल लगाएंगे और इसमें हम बेटर को करछी में लेंगे और इसमें हम पैन में डाल देंगे। तो एक करछी हमने डाल दिया है और एक नाश्ता बनाने के लिए हम दो करछी का इस्तेमाल करेंगे। अब बेटर डालने के बाद पैन को थोड़ा सा हम टेढ़ा करके बेटर को फैला लेंगे और इसको हम ढक देंगे और ढक करके लो फ्लेम पर दो मिनट तक पकने देंगे। तो देखिए हमारा एक तरफ से ये ड्राई हो चुका है नाश्ता। तब इसको जिस ऐसे ड्राई हो जाए तब इसे हम पलटेंगे। तो देखिए इसे हमने पलट दिया है और दूसरी तरफ भी हम इसको दो मिनट तक सेक लेंगे। तो हमने तेल लग इस्तेमाल किया है पैन में, तो सिर्फ एक नाश्ता बनाएंगे, उसी समय हम तेल लगाएंगे। बार-बार हमें तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। तो देखिए इस तरफ से हम दोनों तरफ से सेक सेक करके अच्छे से इसको हम पका लेंगे। तो दोस्तों अगर ये हमारी रेसिपी आपको अच्छी लग रही हो और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो देखिए एक नाश्ते को हमने बना लिया है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बना लेंगे। तो देखिए इसी तरह से हमने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लिया है। तो ये सारा नाश्ता हमारा बन करके तैयार हो चुका है और देखिए कितना टेस्टी बना हुआ है। तो आइए इसे हम सर्व कर लेते हैं।
तो देखिए, इस नाश्ते को हमने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप दही या हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, उसके साथ भी इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है। तो देखिए, ये हमारा नाश्ता कितना अच्छा बना हुआ है। तो आपको दिखाते हैं कि ये कितना नरम बना हुआ है। तो देखिए, एक नाश्ते को हमने लिया है और इसको हमने इस तरह से देखिए मोड़ दिया है, पूरी मुट्ठी में हमने इसे दबा लिया है। और देखिए, खोलने के बाद नाश्ता हमारा कहीं से टूटा फूटा नहीं है। तो ये कितना सॉफ्ट बना हुआ है, तोड़ के भी दिखाते हैं कि देखिए कितना सॉफ्ट बना हुआ है। तो दोस्तों, इतना सॉफ्ट ये बनता है कि इसको आप आराम से टिफ़िन में ले जा सकते हैं और ठंडा होने के बाद भी इसी तरह से ये नरम बना रहता है, बिल्कुल भी ये टाइट नहीं होता है। तो दोस्तों, ये हमारी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही कि एक नई रेसिपी के साथ।